नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार एक नए जोश और उत्साह के साथ हमारे इस प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है Trishant Academy. और मैं Mishra sir हाजिर हुआ हूँ बहुत ही letest news लेकर। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं कि Mishra sir latest news लेके आते हैं हमेशा सबसे पहले। तो ये देखिए आज का न्यूज़ है स्वच्छता सर्वेक्षण टू 2020। जी हाँ, आप जानते हैं कि अभी ही लेटेस्ट ही फोर्थ जनवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट जनवरी के बीच में ही यह सर्वेक्षण हुआ है 2020 का। तो इसके अभी रिजल्ट आ गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि PM Modi ने ये वादा किया था कि 20 अगस्त को स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के नतीजों की करेंगे ऐलान। तो उन्हीं को ध्यान देते हुए मैं आपके Trishant Academy के प्लेटफॉर्म पे ये आज लेके आया हूँ। और आज मैं नंबर ऑफ रिजल्ट्स जो नंबर ऑफ डिफरेंट कैटेगरीज में मिले हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स और डिफरेंट डिफरेंट सिटी और डिस्ट्रिक्ट्स को, वो भी हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। दोस्तों आशा करता हूँ कि आप मेरे से लास्ट तक जुड़े रहेंगे और जिन भी व्यूअर्स ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अगर हम बात करें स्वच्छता सुरक्षण सर्वेक्षण 2020 की, तो इसमें आप बड़े बड़े मुद्दे ये हैं कि world largest clean cleanliness survey हुआ है, ये मतलब दुनिया का सबसे लार्जेस्ट Survey हुआ है। 4242 मतलब डबल फोर टू सिटीज़ को कवर किया गया है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कितनी सिटीज़ को कवर किया गया है, ठीक है। 20 days time bound nation wide survey duration हुआ है, 28 दिन का Survey हुआ है और बयालीस सौ बयालीस सिटीज़ कवर की गई हैं। 5 lakh plus U L B documents evidence capture किए गए हैं, ठीक है। अगर हम और डिटेल की बात करें दोस्तों तो ये पहले आप चार ये बड़े मुद्दों को आप ध्यान से पढ़ लीजिए। उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं कि आगे क्या आने वाला है तो दोस्तों आगे बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा एक आप कह सकते हैं कि आने वाले स्लाइड में मैं आपको एकदम बारीकी से बताऊंगा कि Swachh Survekshan में आखिर 2020 में हुआ क्या था। दोस्तों अगर मैं बता दूं तो दोस्तों ये देखिए 24 lakh plus geo tagged photos captured from field. जी हाँ, फील्ड में मतलब ऑन फील्ड मतलब मैदान में जाके ये फोटो को लिए गए हैं, तो 20 लाख प्लस फोटोज़ लिए गए हैं जिसमें कि जियो टैग्ड फोटोज़ हैं, ठीक है। 1.9 करोड़ citizen का फीडबैक कलेक्टेड किया गया है, मतलब 1.9 करोड़ लोगों के फीडबैक लिए गए हैं कि गवर्नमेंट कैसा काम कर रही है, यहाँ पे सफा साफ सफाई है या नहीं है, या ये शहर कैसा है। Plus completely digitalised and paperless survey किया गया है। ये ये मेन बात है कि पेपरलेस और डिजिटल Survey किया गया है। ये थोड़े खास बात है, ये ऊपर ऊपर से मतलब बेसिक चीज़ें जान गए हम, ठीक है। अब दोस्तों हम बताएंगे कि कैसे Swachh Survekshan 2020 की स्टेट रैंकिंग में कौन से स्टेट टॉप में रहे, कौन से स्टेट लोअर में रहे।
और इन स्टेट की डिफरेंट कैटेगरी भी है। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहले दोस्तों हम बताएंगे टॉप स्टेट्स। फर्स्ट में रहा था ओवरऑल में jharkhand फर्स्ट पे है, सेकंड पे है हरियाणा और थर्ड पे है दोस्तों उत्तराखंड। जी हाँ, jharkhand की कैपिटल रांची, हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ और उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। अभी आप जानते हैं कि देहरादून को समर और वो क्या नाम है, समर कैपिटल को भी घोषित किए कर दिया गया था उत्तराखंड में। और लास्ट स्टेट की बात करें दोस्तों तो केरला लास्ट स्टेट है इसमें ओवरऑल रैंकिंग में। जी हाँ, केरला को लास्ट इसलिए रखा गया है क्योंकि कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जिसमें केरला फुलफिल नहीं हो पाया है। उनके ये जो स्वच्छता Survey में जो 2020 का सर्वेक्षण हुआ है उसके पैरामीटर में केरला उस पैरामीटर्स को फुलफिल नहीं किया, इसलिए वो लास्ट में है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोस्तों। अब मैं बता देता हूँ वन बाय वन। देखिए, इंदौर municipal corporation मध्य प्रदेश, ध्यान से, इंदौर जो सिटी है उसका जो municipal corporation है India's cleanest city, more than one lakh population इसमें है और ये नंबर वन winner रहा है और ये india's cleanest city में आया है। ठीक है दोस्तों, आप याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछे cleanest city कौन सी है इंडियाज़ की, तो इंदौर नंबर वन पे है। ठीक है, आप जैसा कि पिछले साल भी यही था और इस साल भी यही है। दोस्तों अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो नगर निगम Shahjahanpur Uttar Pradesh, best city in maximum citizen participation. जी हाँ, शाहजहाँपुर का जो नगर निगम है उत्तर प्रदेश का, वो नंबर वन पे इसलिए रहा है क्योंकि ये best city in the maximum citizen participation. जो ये टैगलाइन है जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों, इसको आप ध्यान से सुनते रहिए और लर्न करते रहिए, क्योंकि ये टैगलाइन पूछ के ही वो स्टेट का नाम पूछेंगे, सॉरी डिस्ट्रिक्ट का नाम पूछेंगे या पर्टिकुलर विलेज का नाम पूछेंगे। ठीक है, तो चलिए अगर हम नेक्स्ट की बात करें दोस्तों तो surat municipal corporation जो गुजरात का है, गुजरात में सूरत है तो वहाँ का municipal corporation है वो India's cleanest city more than one lakh population. जी हाँ, ये नंबर टू पे रहा है। ठीक है, नंबर वन पे इंदौर था तो नंबर टू पे ये था गुजरात सूरत। ठीक है, cleanest city में ध्यान से देखिएगा, नंबर वन पे इंदौर तो नंबर टू पे सूरत गुजरात का। अब दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ नंबर थ्री की तो navi mumbai municipal corporation Maharashtra. जी हाँ, navi mumbai का जो municipal corporation है वो नंबर थ्री पर रहा है। ठीक है, more than one lakh of population की कैटेगरी में india's cleanest city Maharashtra navi mumbai. आप दोस्तों जानते हैं कि जो मुंबई है वो कॉमर्शियल कैपिटल भी कहलाती है महाराष्ट्र की। ठीक है, तो यहाँ से आप जानते हैं कि कितना रश होता है मुंबई में, कॉमर्शियल कैपिटल है तो कितनी सारी इंडस्ट्रीज होंगी, लेकिन तब भी ये थर्ड winner हुई है cleanest city में। तो ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। चलिए अब मैं बता दूं कि जो ग्रेटर हैदराबाद है municipal corporation तेलंगाना, ठीक है, greater Hyderabad municipal corporation Telangana, उसको best mega city in citizen. जी हाँ, फीडबैक अबव 40 लाख पॉपुलेशन में इसको रखा गया है, citizen फीडबैक कैटेगरी में बेस्ट मेगा सिटी। ठीक है, नंबर वन कैटेगरी में तेलंगाना है दोस्तों। ठीक है, आप कैटेगरी आप ध्यान से देखते रहिए, इसी बेसिस पे पूछेगा। फिर है बरोहट बेंगलुरु महानगर पालिक karnataka, ये नंबर वन पे है best self sustainable mega city. जी हाँ, एबव 40 लाख पॉपुलेशन की कैटेगरी में best self sustainable mega city में ये आता है हमारा बरूहट बेंगलुरु। ठीक है, महानगरा पालिकी karnataka में। ठीक है, नाम थोड़ा टिपिकल है लेकिन याद रखिएगा, बेंगलुरु से आप याद रखिए, बैरूट बेंगलुरु। ठीक है दोस्तों, अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो greater Chennai corporation Tamil Nadu, greater Chennai corporation Tamil Nadu, इसकी बिल्डिंगें देख लीजिए कितनी आलीशान है। तो best mega city in the innovation and best practices. जी हाँ, नंबर वन कैटेगरी में ये रहा है, नंबर वन प्राइज इसको मिला है किसमें, best mega city in innovation and best practices में, एबव फोर्टी लाख पॉपुलेशन। ठीक है दोस्तों, तो आप याद रखिए किस कैटेगरी में किस सिटी को या किस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे मिला है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ तो amdavad municipal corporation Gujarat, Ahmedabad municipal corporation Gujarat को फिर से नंबर वन वो आया है बेस्ट क्लीनेस्ट मेगा सिटी में। बेस्ट cleanest city में नहीं, सिटी में तो आया था सूरत, अब आया ये best mega city mega cleanest city में। ठीक है, एबव फोर्टी लाख पॉपुलेशन कैटेगरी में ये नंबर वन पे आया है दोस्तों। याद रखिएगा, साथ साथ में आप लर्न भी करते रहिए। अब दोस्तों अब बात करते हैं गंगा टाउन की, तो number one best Ganga town में कौन सा है? उत्तर प्रदेश हमारा है प्यारा नगर पालिका पार्षद चुन्नर, नगर पालिका पार्षद चुन्नर उत्तर प्रदेश जो है वो बेस्ट गंगा टाउन में आया है लेस देन फिफ्टी थाउजेंड ऑफ पॉपुलेशन की कैटेगरी में। ठीक है, अगर ये गंगा गंगा टाउन की कैटेगरी में हमारा सेकंड भी एक है कैटेगरी है, उसके बारे में अगर मैं अलग स्लाइड में डिस्कस करूं तो दोस्तों अलग स्लाइड ये है कि number one best Ganga town five thousand to one lakh population में, ये तो जो पिछला था वो लेस देन फाइव थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड था, तो इसमें अगर नगर पालिका पार्षद कन्नौज उत्तर प्रदेश, फिर से देखिए उत्तर प्रदेश की नाम आ गया है कन्नौज, आप इसलिए इस दोनों मतलब दोनों जो डिस्ट्रिक्ट है, दोनों जो पार्षद है, म्यूनिसिपल पार्षद है पालिका, वो दोनों उत्तर प्रदेश से ही है। तो गंगा टाउन में ये फिफ्टी थाउजेंड लेस या fifty thousand to one lakh population दोनों में ये हमारा winner रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर मैं नेक्स्ट की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि nagar nigam varanasi Uttar Pradesh number one category में रहा है best Ganga above one lakh of population. ठीक है, चुन्नर रहा है लेस देन फिफ्टी थाउजेंड में, फिर फिफ्टी टू वन लाख में रहा है हमारा वो वाला कैटेगरी। और अब अब वाराणसी की बात करें दोस्तों तो nager nigam varanasi उत्तर प्रदेश का वो रहा है एबव वन लाख ऑफ पॉपुलेशन। ये सारी best ganga town रही हैं। दोस्तों ये सब कुछ थी कैटेगरीज ये स्वच्छता सर्वेक्षण की 2020 की। तो from the platform of Trishant Academy मैं Mishra sir आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप अभी तक मेरे साथ बने रहें और आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। और अगर आए तो प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें और अपने बहुमूल्य सुझाव ज़रूर कमेंट सेक्शन में दें, कैसा लगा सेशन और क्या मैं इंप्रूवमेंट कर सकता हूँ। और दोस्तों जिन भी व्यूअर्स अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस घंटी के आइकन को भी प्रेस करें और साथ में ये सब्सक्रिप्शन आइकन को भी और अपडेटेड वीडियोस तुरंत।